गोपल फाड ये है गोपल फाड पर जाओंगा तुम क्या कहते हो हाँ जगहां अच्छा है सुना हुश सेर भाल्व नहीं है लेकिन खरगस इरन बहुत है वहाँ पर क्यों गोपल तुम क्या कहते हो जैसा आप चाहि महराज ठीक है तो अगले हपते चलते हैं जलेंगे चलेंगे कितना देर हो गया सिकर पे आया हूँ लेकिन गोपल कहा है गोपल गोपल उसे बोलाओ गोपल आ रहा हूँ महराज जी बोलिये महराज बोलाते बोलाते मेरा गोला सुग गया कहा थे तुम अभी तक वो हलबाई के साथ में थोड़ा क्यों गोपल तुम रहाज में क्या कर रहे थे हलबाई के साथ खना बना रहे थे जी नहीं मैं देख रहा था की रैसोई में नमक मेरे चीज़ सब ठीक तक है की नहीं ठीक है अब तुम्हें मेरा एक काम कर देना होगा अग्या दिजिये एक दास को साथ में ले जाकर तुम पास के गाउं में जाकर खाने पिने का सामान ले आओ पैसे दिबांजी से ले लेना इसके लिए दास का क्या जरुरत है मैं खुद जा रहा हूँ नहीं नहीं ऐसा कैसा हो सकता है इतना सारे समान तुम सर पे ले आओगे मेरा तो बेज़िती हो जाएगा गोपाल तुम ये कभी सुचे हो सच में तो गाओवले कहेंगे राजा किसना चंद्र इतना कंजुस है जो एक दास नहीं रख सकते अपने सभावसियों से काम करवाते हैं नहीं महराज मैं ऐसा काम कभी नहीं करूंगा जिसके कारण अपका कोई बेज़िती हो इससे तो मेरा ही पदनामी होगा सभी कहेंगे की गोपाल ऐसे राजा के पास काम करता है जो राजा इतना कंजुस है इसलिए गोपाल काम छोड़ कर नोकर बन गाया तो क्या करूगे मैं अपके दास रगु को अपने साथ ले जाऊंगा सुना हूँ की वो उसी गाउ का है रास्ता अच्छी तरह पहचालता है खने पिने का समन खर दिखे मैं दास रगु को कह दूंगा समन ले आए ठीके महराज ठीके गोपाल तुम रगु को ले जाना और सारा खर्च दिबांजी से ले लेना जी महराज रगु आज तो खाना बहुत स्वादिश्ट वानेगा पेट भर के खाएंगे है ना रगु आप ठीक बोल रहे हैं आज पेट भर के खाएंगे हाँ हाँ रगु जल्दी चल जल्दी चल बरन बजर बंद हो जाएगा रगु हाँ हाँ चलिए चलिए काजी साहब समस्दा अनपाईवी है क्या उसमस्दा है घार के अंदर बहुत समन नहीं रख पा रहा है क्या करें साथ में काजी साहब चोरों के बज़े से हम लोगों के जीने दुस्वर हो गया है करें सुभा सुभा में मैं अपना धूर्टी को दे बाहर शुका रहा था धौरे देर में स्टोरी हो गया है गयब हो गया उसके बाट उस चोर को मैं एक बिन पकर लिया तो वह चोड क्या बोला है अपको पाता है हुकम क्या बोला वह चोड यह तुम्हारा सामन है तो क्या हुआ नहीं दूगा यह आ बेच दूगा शाम्ज़ें जी हाँ जी सहाँ यह सब चोड़ी बंद करवा दिजिए ठीक है तुम लोग परिशन मत हो मैं उस चोड को पकरने के पूरे गाओ में घशना करवा दूंगा तुम लोग जाओ सुनो सुनो वासि हमारे कजी सहाप का यह हुकम है जै अगर गाओ में नदी में जंगलों में खेतों में रस्टों में कहीं भी किसी भी परकार का कोई भी वस्तु दिकेगा तो उस बस्तू को देखे कर तीन बार चलाईएगा वो बस्तू जिसका होगा वो आके ले जाएगा अगर वो बस्तू पाकर कोई ना दे तो उस वेक्ति को काजी सहाब सजाए मौत देंगे अगर कोई ऐसा वेक्ति दिखे जो चोर जैसा दिखता हो वो उसी वक्त ही आकर कांजी सहब को आकर बता दे अगर वो चोर पकरा गया तो चोर को पकरवाने वाले को इनाम दिया जाएगा वार उस चोर को देंट दिया जाएगा अज तक रास्ते में मुझे फूटी कोवरी नहीं मिला वार घुशना कर बोलता है कोई बस तू मिले तो बता ना चलो चलो देर हो रहा है चलिये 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 अरे यह क्या है ओ रहा उस घास के अंदर कुछ है कुछ तो है उस घास में चलो चल कर देखते हैं हाँ हाँ चलिये चलिये देखते हैं यह तो एक अंगोठी है ओ भी नग लगा हुआ किसी सुनार को दिखाना पड़ेगा तुम्हारे जान पहचन का कोई सुनार है हाँ है मेरा बचपन का दोस्त नाम रतन सेन चलिये चलते हैं उसके पास नहीं नहीं अभी नहीं अज सामको तब तक यह अंगोठी मेरे पास रहने दो अगर यह अंगोठी किम्ती है तो इसका अधा किमत तुम ले ना और अधा में हाँ हाँ मैं तयार हूँ तयार हूँ तो अज सामको तुम हमें बुलाना समझे ठीक है ठीक है अब जल्दी चल कुछ नहीं मिलेगा बजर में हाँ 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 साम हो गया है अभी तक रखू क्यू नहीं आया है मालीक मालीक इतना देर बाद आया है यह आ रहा हूँ क्यू इतना देर क्यू कर दिया क्या बोलू देर कैसे हो गया महराज और मंत्री सब ही लोग जगे हुए थे इसलिए ठीक है ठीक है अब अपने सोनर दोस्त के पास ले चल हाँ हाँ चलिए रतन सेन रतन सेन दर्वाजा खोलो हाँ इस समय कौन आया है हाँ के शंती से काम करने भी नहीं देते स्रिफ 10 दिन बाकी है काजिस चाहब का बैटे की जनम दिन है अगर हीरे का हार नहीं तयार हुआ तो इसका मतलब हीरे के ललच में चोर आया होगा ये क्या में चोर के हाथो बारूंगा नहे नहें नहीं क्या कर दोस्त दोस्त वो दोस्त रतनसेन कौन मेरा गूँ दर्वाजा खोल अच्छा दोस्त रुको मैं आ रहा हूँ आ आ अंदर आ आईया ये अंदर आईये तो फिर रगु इतने रात को कैसे साथ में ये कौन है अरे इन्हें नहीं पहचानते हो ये किष्ण चंदर राजा के बिदुसक है ये बहुत ग्यानी है इनके बारे में तुमको बहुत बार में बोला हूँ हाँ हाँ याब है याब है आपके बारे में में रेगु से बहुत कुछ सुना हो आज देख भी लिया बोलिये क्या सिवा करू आपका रतन सेंड इस अंगूठी को देखो ये अंगूठी आपको कहा मिला रास्ते में आज सुवा सुवा जब हम दोनों जा रहे थे तभी रास्ते में घासके अंदर ये अंगूठी हम दोनों को मिला लेकिन क्यों ये अंगूठी ममली सुने का है लेकिन जो इसमें नग लगा है वो हीरा है और ओ भी बहुत ही किमती तो बोलिए इस अंगोठी का क्या कीजिएका बेचना है वाटनसेλ इस अंगोठी का कीमत क्या होगा ये पांसो महार होगा तो चलिए इस अंगोठी को बेचकर अधा अधा हिस्सा ले लेते है तुम ठीक कह रहे हो बया हुआ सामन जदा देर नहीं रखना चाहिए लेकिन सुभा का बात यद है न तो फिर क्या किया जाए मैं कुछ सोचा हूँ पर लेकिन क्या सोचे है जो हम लोग बेचेंगे वो आधा आधा नहीं लगे तीन हिस्सा में लूँगा और एक हिस्सा तू लेना मंजूर है हाँ मंजूर है तो चल मेरे साथ चलता हूँ रतनसन ये क्या क्या बोल रही हो ठीक से ढूंटी हो हाँ साब जगा साब जगा ढूंट के देख ली लेकिन हीरे का अंगूठी नहीं मिला तुम बकसे को खोली थी? हाँ एक दिन खोली थी गहना सारा ठीक ठाक है की नहीं देखने के लिए लग रहा है वही गिर गया होगा भया आप चिंता मत कीजिए कंजी सहब एक घोशना किये है किसी का भी कोई समान घुम हो जाए तो आके वो बजार में घोशना करते अगर बजार में आकर कोई ये घोशना करेगा तो मैं आपको आकर बता दूँगी आपको अंगूठी मिल जाएगा अगर कल तक तुम्हें वो अंगुठी अगर नहीं मिलेगा तो मैं सोनार के पास जाकर वैसा ही हीरे का अंगुठी तुम्हारे लिए बनवा दूंगा ठीक है? खुश ओ तो किसी को मिल जाएगा तब ना अगर किसी को नहीं मिलेगा तो क्या होगा अंगुठी नहीं मिलेगा उफ चरो तरफ कितना सन्नाटा है और सन्नाटा क्यों नहीं रहेगा यहीं मौका है अब घशना कर देता हूं रगू जी हां मलेक चुरू कर दो घशना हाजी मलिक सुनो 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 मैं महराज किसने चंद्रे के दास रगु बोल रहा हूँ मुझे एक हिरे का अंगुठी मिला है अगर वो अंगुठी किसी का है तो वो आकर जंगल में महराज किसने चंद्रे के दास रगु से आकर मिले इस अधिराद को कौन चिला रहा है बता नहीं पोटा नहीं एक रोखुनाम को अद में एक हीरे का अंगुटी पाया है वही तब से चिला रहा है रात बहुत हो चुका है उस पगल की बात ना सुनकर सब चुप चुप सो जाओ मालीक मालीक कौन कौन इह ओए कौन है सुभासुभा क्यों चिला रहा है सुभा कब का हो चुका है और आप कहे रहे हैं सुभा सुभा माहराज उठने वाले है और उठते ही आपको ढूंडेंगे उससे पहले इस अंगुठी को हमें बेचना होगा ठीक है ठीक है तो फिर चलते हैं जल्दी जल्दी हाँ हाँ चलो चलो ये अंगोठी देखिए कितने का है ये सिरिफ 200 मोहर का है नहीं नहीं इससे महेंगा हीरे की अंगोठी दिखाओ है ये है 300 मोहर का है आओ रगो आओ बैठो बैठो सब कुछ ठीक है ना हाँ हाँ ठीक है ये लो अंगूठी अरे ये तो मेरा अंगूठी है ये मेरा अंगूठी है तुम भगवान का कसम खाके बोलो तो ये अंगूठी कहां पाए हो ये मैं आपको क्यों वताऊं ओय ओय तू कौन है बीच में क्यों बोल रहा है हां ओ मेरे मालिक है इसलिए ज्याद बोल रहा है अच्छा यह अंगूठी आपका है क्या सबुत है उस अंगूठी पे मेरा नाम लिखा हुआ है देखो इनकी बात सच है कि नहीं हां सच है तो फिर मेरी पत्नी के अंगूठी देदो बदले में मैं तुम्हें कुछ पैसे दे दूँगा ये नहीं इस गाउ में कहा गया था जो कोई कुछ भी पाए तो तिन बाड घुशना करे कोई ना सुने तो उसका हो गया क्या चोड़ी करके शर्त रखते हो माल खाओ के क्या आखे मत दिखाओ मुझे आखे निकल लूँगा में सेतन छोटे मूँ बराबात क्या हो पताओ क्या हो पताओ क्या हो कल नस्त में मेरा एक किमती अंगूठी गूम हो गया था वो अंगूठी इस अदमी को मिला है और मैं मांग रहा हूँ तो यह देने से इंकार करता है और इस अंगूठी का किमत मांग रहा है मैं तो कल बजर में यह घुशाना किया था जिसका अंगूठी है वो आके ले जाए लेकिन कोई नहीं आया तो यह अंगूठी आज से हमारा है अठ्छा तो यह ही अपमी था यह तो आप लोग ही बोलिये भाई साब काजी साहब की हुपन के अनुसार एस अंगूठी के उपर इनका कोई हग है तो ठीक बोल रहे है रोलेकिन इस ममले को लेकर काजी साहब के पास जाना चाहिए बहुत इसका सही डिचर्प करेंगे ठीक है हम जाएंगे लेकिन तुम्हें भी जाना परेगा सबुत देने साथ में जाओंगा जरू जाओंगा लेकिन तुम कौन हो भाई मैं ही तो हूँ बोरगू अच्छा अब मैं समझा तो देर किस बात की चलो कजी के पास चलो हाँ सब सुन लिया मैं तो रगू मैं तुमसे कुछ सबल पुछूंगा सही जबब देना तुम जरूद जूंगा साहब अच्छा ये बताओ तुम कल अधिरात को अंगोटी के बारे में क्यों घशना किये तुम्हें क्या यह नहीं पता था कि अधिरात को तुम्हारा जे वो कोई गलती नहीं किया है क्योंकि अपका ये कहना था कोई भी बस्तू अगर रस्ते में मिले तो वेक्ति उस बस्तू को लेकर बजर में जाकर ये खोशना करे अगर ये सुनकर कोई भी बैक्ति अगर ये कहे कि वो बस्तू मेरा है तो उसे दे दे ना अगर कोई ना आ तो वो वस्तु उस व्यक्ति का हो जाएगा लेकिन कजी साहब आप तो इस समय नहीं बोले थे खोशना करने का किश्ना चंद्रा महराज जंगलों में आये है सिकर के लिए इसलिए रखु को बहुत सा काम रहता है खाना पकरना सबका दिख धल करना इसलिए रखु को समय नहीं मिला था कजी साहब इसलिए रखु रात को खशना किया आपको ये सबुत देंगे हाँ कजी साहब रखु साथ बोल रहा है कल रात में रखु अंगोठे के बारे में खशना किया था मैं सुना था और हाँ कंजी साहब इतना ही नहीं पुरा रात इंतिजर करने के बाद रगु इस अंगूठी को सोनार के पास बेचने आया तो आप बताईए रगू का क्या गलती है इसमें गलती रगू का नहीं है गलती है तो मेरा है मुझे घशाना का वक्त बता देना चाहिए था तो मैं अपने गलती को सुधरूंगा बताओ तुम्हारे अंगूठी का क्या किमत था जी पांसो महर कंजी साहब रगू ये लो पांसो महर अब उनका अंगूठी उन्हें दे दो जी कंजी साहब मालिक ये लीजे मोहर का थैला तो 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 ये लो भाई तुम्हारा अंगूठी रगू, तुम इसे क्यों महर दे दिये, ये तुम्हारा कौन है, बताओ, ये मेरा सहाब है, मेरे कर्मदाता, उनका नाम क्या है, महराज किस्नचंद्रे के तिन सेवक है, उनके सभा का बिद्ल सक गोपल हूँ हाँ, अच्छा, इसी लिए हाँ, मेरे विचार से बड़ा विचार किये, तुम कोई मामली नहीं हूँ, ठीक है, मैं भी देखता हूँ, मेरे सवालों का तुम क्या जबाब देते हो, तो फिर आप अपने सवाल बताइए, तब तक मैं चलता हूँ, चल रगू, हाँ हाँ, चलि सुनों, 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 कजी सहाब जो लागू किये थे, उसे थोड़ा बदल दिया जाएगा, अब अगर कोई भी व्यक्ती, कोई बस्तू अमले चीज पाएगा तो, सुभा पाज बज़े से लेकर, सामको छे बज़े तक, उस बस्तू के बारे में घोसना कर दे, पहले कोई समय लागू नहीं किया गया था, लेकन अब एक दिन के अंदर, उस बस्तू के बड़े में घोसना कर देना होगा, वरना वो अपराधी होगा, कजी सहब के हाथों से पांसो मोहार निकल गए है ना, इसलिए जल्दी ही खोश्याना करवा दिये है ना रखूं। ठीक कहे रहे है आप। थोड़ा खटा, थोड़ा मिठा, सची बातें कहानी में लिप्टा, खुशियों की लगत लेकर, हसी का तफा, बोलेगा गोपाल भाड़, आईगा गोपाल भाड़, देखिये गोपाल भाड़, ये है गोपाल भाड़ एसा चरित्रा, बड़ा ही पिछी इत्रा, ढूमक ढूमक कर, करे देखो नित्ता, एसा चरित्रा कानों से सुनो जरा, ठुप छाप सोचो जरा, आखो से देखो जरा बोलेगा गोपाल भाड़, आईगा गोपाल भाड़, देखिये गोपाल भाड़, ये है गोपाल भाड़ बोलेगा गोपाल भाड़, आईगा गोपाल भाड़, देखिये गोपाल भाड़, ये है गोपाल भाड़